चुनाव को लेकर कांग्रेस ने बड़ा ऐलान किया है। प्रियंका गांधी को Madhya Pradesh का प्रभार मिल सकता है, विधानसभा चुनाव प्रबंधन की जिम्मेदारी भी मिल सकती है। 12 जून से प्रियंका गांधी Madhya Pradesh से चुनावी शंखनाद कर रही हैं और पिछले विधानसभा में प्रियंका गांधी यूपी की प्रभारी रही हैं। तो जबलपुर में अब कांग्रेस की बड़ी रणनीति बन सकती है और प्रियंका गांधी को अब Madhya Pradesh का प्रभार मिल सकता है। और चलिए इस खबर को हम और अधिक गहराई से समझने की कोशिश करते हैं। हमारे साथ हमारे सहयोगी सूरज शर्मा हमारे साथ जुड़ गए हैं। सूरज, अब कांग्रेस के लिए प्रियंका गांधी एक बड़ा काम करने जा रही हैं और उनको प्रभार मिल सकता है, ऐसा बताया जा रहा है। उन्होंने एक बार जो विधानसभा चुनाव उत्तर प्रदेश में हुए तब भी कमान संभाली थी और इस बार Madhya Pradesh की जिम्मेदारी उन्हें दी जा सकती है। कितना ये महत्वपूर्ण खबर है और कांग्रेस को कितनी मजबूती इससे मिलेगी?
देखिए, बिल्कुल 12 जून को प्रियंका गांधी का जबलपुर दौरा है और माना जा रहा है कि ये चुनावी शंखनाद इसको कह सकते हैं, चुनावी अभियान का प्रचार जो शुरू हो सकता है ऐसा माना जा रहा है। इसके साथ ही इस तरीके से देखा जा रहा है कि पांच राज्यों में अलग अलग विधानसभा के चुनाव होने हैं, इसको लेकर कई बदलाव जो संगठनात्मक तौर पर वो होने हो सकते हैं। और यही कारण है कि उत्तर प्रदेश में भी हमने देखा प्रियंका गांधी लड़की हूँ लड़ सकती हूँ के नारे के साथ गई थी, हालांकि बहुत ज़्यादा सफलता नहीं मिली, लेकिन फिलहाल Madhya Pradesh में बहुत ज़्यादा फोकस है महिलाओं पर। यही कारण है कि महिलाओं से जुड़ी कई बड़ी घोषणाएं सरकार कर रही है, चाहे पाँच सौ में सिलेंडर हो, पंद्रह सौ रुपये हर महीने हर महिला को दिया जाना हो। शायद यही कारण है कि महिला नेत्री होने के नाते कांग्रेस Madhya Pradesh की कमान शायद प्रियंका गांधी को सौंप सकती है। प्रियंका गांधी को उत्तर प्रदेश के साथ साथ Madhya Pradesh का भी प्रभारी बनाया सकता है। और जिस तरीके से 12 तारीख को एक बड़ा कार्यक्रम जबलपुर में हो रहा है, बड़ी सभा हो रही है, तो इससे संभावना ये जताई जा रही है कि आने वाले समय में विधानसभा चुनाव की कमान भी प्रियंका गांधी को मिल सकती है, क्योंकि दिल्ली चाहती है कि Madhya Pradesh में दो हज़ार अठारह के बाद पूर्ण बहुमत के साथ दो हज़ार तेईस में सरकार बने। और जिस तरीके से महिलाओं को लेकर, आधी आबादी को लेकर कांग्रेस अपने वचन पत्र में जो योजना शामिल कर रही है, उससे कहीं ना कहीं बल मिलेगा यदि प्रियंका गांधी Madhya Pradesh की कोई प्रभारी बनती हैं तो आने वाले समय में और भी कई बदलाव देखे जा रहे हैं। लेकिन उम्मीद यही है, अब देखने हुआ कि जबलपुर में तमाम नेता जुटेंगे तो क्या एक बड़ी रणनीति के साथ कांग्रेस आगे बढ़ेगी और क्या वाकई Madhya Pradesh में प्रियंका गांधी का चुनावी शंखनाद विधानसभा चुनाव के प्रभार तक आगे रह सकता है।
बिल्कुल सूरज, और जिस तरह से प्रियंका गांधी को लेकर कांग्रेस दाव खेल रही है, ये दाव कितना मजबूत होने वाला है ये भी देखना बड़ा दिलचस्प होगा।
दिनेश।
फिलहाल शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।